हेलो दोस्तों, कैसे आप सारे लोग? मैं हूं गौरव और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 100% Successful Startup Idea के बारे में, जहां पे आप बिना एक रुपए लगाए हुए भी करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों, आज की जो वीडियो है सभी लोगों के लिए नहीं है, आज की वीडियो उन लड़कियों के लिए है जो बिना कुछ काम करे करोड़ों रुपए कमाना चाहती हैं, जिनको लड़कों को मूर्ख बनाना पसंद है और वो बना सकती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, अभी आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे क्रिकेटर्स हैं जिनके साथ ये धोखा हो रहा है। जैसे अभी रिसेंट में आपने देखा होगा कि हार्दिक पांड्या की जो वाइफ है नताशा, उसके बाद आपने देखा होगा कि हसीन जहां, आयशा मुखर्जी, इन्होंने क्रिकेटर्स को मूर्ख बना के उनसे करोड़ों रुपए लूट लिए हैं। तो अगर आप ऐसा करना चाहती हैं, आप भी करोड़ों रुपए कमाना चाहती हैं, तो आपको करना क्या होगा, आपको एक रईस लड़के को ढूंढना है और रईस लड़के को ढूंढने के बाद उससे शादी करनी है, उससे शादी करने के बाद उसके साथ बच्चा करना है और बच्चा करने के बाद उनको डाइवोर्स देना है, जिसके बाद उसकी 70% प्रॉपर्टी आपको मिल जाएगी। अब यही सेम चीज अभी हार्दिक पांड्या के केस में हुआ है, जहां पे उनको अपनी वाइफ को अपनी प्रॉपर्टी का 70% हिस्सा देना पड़ेगा। अब देखो, ये प्रचलन बहुत ही ज्यादा ट्रेंडिंग पे है और ऐसा नहीं कि ये सिर्फ भारत के अंदर है, ये विदेशों में बहुत ज्यादा ही चल रहा है। अगर आप देखें तो जो बड़े-बड़े लोग हैं, जैसे जेफ बेजोस हो गया, बिल गेट्स हो गया, इनके साथ भी ऐसी चीजें हुई है और जिनको अपनी प्रॉपर्टी का बहुत बड़ा हिस्सा अपनी वाइफ को देना पड़ा है। अब देखो, बहुत सारे ऐसे लोग थे जो उस टाइम पे बहुत ज्यादा नाच रहे थे, कूद रहे थे, जो बोल रहे थे मेरा भाई बहुत बड़ा खिलाड़ी है। आपने देखा होगा कि जब हार्दिक पांड्या की शादी होने वाली थी तो उसके पहले ही उनकी वाइफ प्रेग्नेंट थी, तो सारे जो उनके दोस्त थे, यार थे, रिश्तेदार थे, बोलते थे मेरा जो भाई है बहुत बड़ा खिलाड़ी है, लेकिन भाई उसके साथ गेम हो गया है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। ये एक प्लान का पार्ट होता है जहां पे लड़कियां क्या करती हैं कि पहले ही ये चीज़ें प्लानिंग होती हैं उनकी और शादी करती हैं, बच्चे करती हैं, फिर डाइवोर्स दे देती हैं, फिर उनकी प्रॉपर्टी लूट लेती हैं। अब देखो, अगर आप लड़के हो तो आपको ये कान खोल के सुन लेना है, आपको इसको बड़े ध्यान से समझना है। देखो, अगर आपके अगेंस्ट में भी कोई ऐसा startup लॉन्च हो रहा है तो आपको करना क्या है, जब भी आप कोई भी प्रॉपर्टी, जमीन जायदाद या कुछ भी खरीदते हो तो आपको करना क्या है, आपको उसको अपने फैमिली मेंबर के नाम पे, जैसे आपके मम्मी के नाम पे, आपके पापा के नाम पे, आपके भाई के नाम पे, आपके बहन के नाम पे खरीदना है। अगर आप ऐसा करते हो, देखो आपके जो फैमिली मेंबर हैं वो ज़्यादा ट्रस्टेबल हैं। अगर आप दूसरी लड़की को लेके आते हो, हो सकता है अगर आप इस तरीके से फंस जाते हो तो आपको नुकसान झेलना पड़ता है। तो अगर ऐसा कभी होता भी है, अगर आपका डाइवोर्स होता भी है, तो आपकी जो प्रॉपर्टी है, अगर आपने उसको अपने मम्मी पापा के नाम से खरीद रखा है तो वो घर वाले आपकी प्रॉपर्टी आपके लिए बचा के रखेंगे। तो ये चीज आपको ध्यान देना है कि अगर आपके साथ ऐसा कोई गेम होने वाला है तो आप संभल के रहो। अब देखो, हार्दिक एक सिंगल केस नहीं है, ऐसे हजारों केस भारत के अंदर है। जैसे मैंने आपको बताया कि क्रिकेट फील्ड के अंदर ही ऐसे बहुत सारे लोग हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि सबसे पहले मोहम्मद शमी था, फिर शिखर धवन और इसके बाद अभी रिसेंट में हार्दिक पांड्या। तो बहुत सारे लोग के साथ ऐसा गेम हुआ है, तो आपके साथ भी हो सकता है। अब देखो, आपको करना क्या है, आपको सिंपल सा मैं बताता हूं कि आपको पैसे कमाने हैं।
पैसे कमाने से याद आया, आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। अगर आप इलेवन ड्रीम डॉट इन में जाते हैं और यहाँ पे जाने के बाद अगर आप विनर की लिस्ट में जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा नाम सबसे पहले नंबर पे है, यानी दस लाख पचास हज़ार रुपये का मैं विनर बनाऊँ। लेकिन ये जो पैसे हैं मेरे अभी बैंक अकाउंट में नहीं आए हुए हैं, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ। कल जैसे ही मेरे पास पैसे आ जाएंगे तो मैं वीडियो बना के आपको दिखा दूंगा कि किस तरीके से मैंने इस वेबसाइट से दस लाख पचास हज़ार रुपये सिर्फ एक हफ्ते के अंदर कमाए हैं। अब देखो हम टॉपिक में फिर से आते हैं। हार्दिक पांड्या कोई नॉर्मल आदमी नहीं है। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए।
ऑल द अकाउंट बोलते मेरे को पार्टनर, तुम्हारे अकाउंट में मैं पार्टनर रहूंगी। सो माय फादर के अकाउंट में मम्मी का नाम है, भाई के अकाउंट में भी और मेरे अकाउंट में भी।
मदर इज मोस्ट इंपॉर्टेंट यार।
सब उनके नाम पे है। From having a car to having a house to everything. अलग मेरा भरोसा नहीं, मैं, मैं मेरे नाम पे नहीं लूंगा, मतलब मेरे नाम पे मैं नहीं लूंगा, पचास परसेंट किसी को देना नहीं है आगे जाके।
अब इस वीडियो को देखने के बाद आप भी समझ गए होंगे कि हार्दिक पांड्या नॉर्मल आदमी नहीं था। अ, अगर हम प्रॉपर्टी को साइड में रखते हैं, मान लो हम ये मानते हैं एग्जाम्पल के तौर पे कि हार्दिक पांड्या के पास एक बैंक अकाउंट है, उस बैंक अकाउंट में अगर उनके पास सौ करोड़ रुपए थे, हम इतना मानते हैं, राइट, हम प्रॉपर्टी को भी साइड में रखते हैं, तो अगर उनके बैंक अकाउंट में सौ करोड़ रुपए थे और उस बैंक अकाउंट में उनका भी नाम है, उनकी मम्मी का भी नाम है, तो अगर कभी उनका डाइवोर्स होता है तो उनको उस सौ करोड़ में से पचास करोड़, क्योंकि उनकी मम्मी का हिस्सा कहलाएगा और पचास करोड़ उनका हिस्सा कहलाएगा, तो उनको पचास करोड़ में से सत्तर परसेंट जो है वो नताशा को देना पड़ेगा, यानी अपनी वाइफ को देना पड़ेगा। तो पचास करोड़ का सत्तर परसेंट होता है पैंतीस करोड़, यानी पैंतीस करोड़ नताशा को देना होगा, तो पंद्रह करोड़ जो है हार्दिक पांड्या का जो है हिस्सा बच-, बचेगा और पचास करोड़ उनकी मम्मी का। तो यानी देखा जाए तो हार्दिक पांड्या के पास फिर भी पैंसठ करोड़ रुपए बचते हैं। अब एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, देखो जैसे मैंने आपको हमेशा बताया है कि ये जो दुनिया है लड़कों के लिए जंग है, तो आपको करना क्या है, आपको पैसे कमाने। जब आपके पास पैसे होंगे ना तो ये जो तुच्छे हैं आपकी गुलामी करेंगे। जैसे कि आज देखा जाए तो हार्दिक पांड्या के पास इतना पैसा है कि वो किसी को भी खरीद सकता है। जैसे ये लोग जो होते हैं ये कुत्ते होते हैं, आप एक रोटी का टुकड़ा फेंको, एक आईएएस आ गया, आईपीएस आ गया, नेता आ गया, प्रधानमंत्री आ गया। अगर प्रधानमंत्री नहीं बिकता तो अडानी दुनिया का सबसे बड़ा आदमी कभी भी नहीं बन पाता। तो ये चीज आप याद रखना। तो आपको क्या करना है, पैसा कमाना, खूब सारे पैसे कमाने हैं। और एक चीज आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारा मोटा भाई कमजोर नहीं है, ये जब चाहे तो नताशा को ऐसे गायब कर सकता है, राइट। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। बाकी पैसे कमाओ। और जैसे मैंने आपको बताया इलेवन ड्रीम डॉट इन के बारे में, तो इसके बारे में कल वीडियो में लाने वाला हूं कि किस तरीके से मैंने दस लाख रुपए कमाए हैं, पूरी डिटेल नॉलेज आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।